अजे देवगन और रोहित शेटी 2011 में कॉप ड्रामा सिंगहम के लिए एक साथ आये थे इसके बाद इसका सीक्विल सिंगहम रिटर्न्स आया जिसने सिंबो और सुरिवन्शी के साथ एक कॉप युनिवर्स में आड़ होकर बहतरीन फिल्म को बनाया पिछले कुछ सालों से सिंगहम सीरीज के तीसरे पार्ट के बारे में लगातार अटकलें लगाए जा रहे लेकिन इस पर कोई ओफिशल खबर नहीं आई थी वैसे अब कन्फर्म हो चुका है कि सिंगहम पार्ट 3 के साथ वापस आ रहा है और इस बार इसका टाइटल सिंगहम अगेन है रिपोर्ट्स की माने तो सिंगहम को गोवा में शूट किया गया था इसके बाद सिंगहम रिटर्न्स को मुंबई में शूट किया गया अब रोहिज शेटी और अजय देवगन चीजों को अगले लेवल पर ले जाने के लिए पूरी तरह तैयार है क्योंकि सिंगम अगैन भी आतंगवाद पर आधारित है जिसमें हीरो आतंगवादी संगठनों को पकड़ने के लिए पाकस्तान जाएगा सिंगम अगैन में अजय देवगन और जाकी श्रॉफ के बीच भिड़न थोने वाली है कहानी वही से शुरू होती है जहां सुरिवन्शी खत्म हुई थी एक लीडिंग वेबसाइट के रिपोर्ट की माने तो शेर दिल पुलिस वाला पाकस्तान और कश्मीर में आतंकी संगठनों के मुख्या का पता लगाने के लिए रवाना होगा जिनकी नजर दुनिया के नक्षे से भारत को तबाह करने पर है अजय देवगन के अलावा दो और अधिकारी सिंबा और सुरिवन्शी भी सिंगम अगैन में दिखाई देने वाले हैं हाला कि अभी भी इस बारे में जाधा जानकारी सामने नहीं आई आने वाले हफ्तों में रोहित शेटी और अजय देवगन सिंगम अगैन के बारे में एक और बड़ा हुलासा करने वाले हैं फिल्म पर काम जल्द ही शुरू होगा इस बीच रोहित शेटी रणवीर सिंग के साथ अपनी कॉमेडी फिल्म सरकस के साथ आने वाले हैं मदादे की साल 2011 में सिंगम रिलीज हुई थी फिल्म को अच्छे रियाक्शन्स मिले थे और ये फिल्म बॉक्स ओफस पर सूपर हिट साबित हुई थी इसके बाद आई सिंगम रिटर्न्स इसमें अजय देवगन के साथ करीना कपूर थी फिल्म के पहले पाट की तरह सिंगम रिटर्न्स को भी बॉक्स ओफस पर ब्लॉक्बस्टर का टैग हासिल हुआ था फैन सिंगम अगेन का बड़ी ही बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं बतादे कि फिल्हाल अजय देवगन की फिल्म द्रिश्यम 2 बॉक्स ओफस पर धमाल मचा रहे हैं इस फिल्म ने बॉक्स ओफस पर रिकॉर्ड तोड कमाई करके सब को चौका दिया जल्द ही फिल्म 200 करोड का आखड़ा पार कर लेगी वही अब अजय देवगन सिंगम अगेन के जरिये बॉक्स ओफस पर धमाल मचाने वाले और इस बार वो पाकिस्तान में घुस कर दुश्मनों के छक्के छुडाएंगे वैसे आप सिंगम अगेन के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंड करके जरूर बताएं और बॉलिवुट से जुड़ी खबरों को जानने के लिए वरे रहे हमारे साथ